इस वक्त एक बड़ी खबर मिल रही है कॉंग्रेस नेता मिलिन देवडा ने पार्टी से इस्तीफा दे दिया है वेहद नस्दीक है और ऐसे में मिलिन देवडा का ये इस्तीफा जो की कॉंग्रेस के लिए बड़ा जटका है और विवेक गुपता जादा जानकारी के साथ ओनलाइन पर हमारे साथ जुड़ चुके है विवेक क्या ठोस वज़ा इसकी रही होगी बताइए मिलन देवडा ने टूट करके साथ ओनलाइन पर्टी से इस्तिफा दे दिया और टूट में साथ ओनलाइन पर लिखा है कि पचपन साल का जो उनका साथ कॉंग्रेस पर्ट के साथ वो अब नहीं रहेगा सुत्रों के मताबिक जो जानकाती मिल दे है कि लोकसवा सीट के लिए साथ मुंबई के लिए वो चाहते थे कि लोकसवा सीट के उनको नाम कर दिया जाए लेकिन वहाँ पर ओलरी ओधर ठात्रे गुट के जो सांसद है अलविन सामद वहाँ पर सीटिंग MP है तो जो महाविका से गारी है वो सीट मिलन देवड़ा को नहीं देना चाहती थी जो सुत्रों से जानकारी मिल दी है इसी वजे से मिलन देवड़ा काफ़ी जाता नाराज है और यह जो नाराज़्गी उनकी 15-20 से लगातार चाहती और अनुमाल लगाए जा रहा था कि मिलन देवरा इस नाराज़की की वज़े से इस्तिफा दे सकते हैं और एक और बड़ी खबर सामने आ रही है कि मिलन देवरा आज एक नई पार्टी में शामिल हो सकते हैं जो सोत्रों से जानकारी मिल रही है सिंदे कैम्प का हाथ मिलन देवरा थाम सकते हैं और अभी ये मिलन देवरा ने अफिशली टूट कर दिया कि वो पार्टी से रिजैंग कर दिया है और कुछ दिर बाद या फिर कुछ जल्दी एक नई पार्टी में शामिल होने वाले हैं और जो सुत्रों से जानकारी मिली है कि महराश के सीम एक नाशिंदे कि सिपसे ना में म ठीक है विवेक आप हमारे साथ बने रहे हैं हमारे साथ न्यूज हिट इंडिया के हमारे सयोगी आरुन भी जुड़ गये हैं सीधे उनका रोप करते हैं आरुन आपसे ये भी समझेंगे कि कॉंग्रेस के लिए ये कितना बड़ा जटका है लेकिन सवाल ये कि कॉंग्रेस अपने दिगज नेताओं को आखर पार्टी में रोक कर क्यों नहीं रख पाती है अब लोग सबाचुनाम से पहले बड़ा जटका तो मुश्किल कॉंग्रेस के सामने है कि उसके पास विकल बहुत कम है अपने नेताओं को देने के लिए उसके बहुत कम है और आज जब भारत जड़ो नया यात्रा शुरू हो रही है राहूल गाधी कुछ दिर बाद इंभाल लैंड करने वाले हैं और उसी दिन मिलिन सितियों पार्टी को समाला है तो मुरली देवडा और मिलिन देवडा का परिवार अगर कॉंग्रस पार्टी से अलग होने की घोश्रा करता है और ठीक दोजार चोगीस के चुनाओं के पहले तो ये बड़ा जटका पार्टी के लिए है और उस दिन जब राहूल गाधी भा साथ उन्होंने कॉंग्रस का छोड़ दिया है अगला कदम वो कब उठा सकते हैं और क्या जो प्रॉब्लम उनकी तरफ से जो सौर्स बता रहे हैं कि जिस सीट से वो चाहते थे चुनाओं लड़ना क्या किसी दूसरे पार्टी में शामिल होने के बाद ये प्रॉब्लम उनक है लेकिन उसके बार पार्टी ने उनको उस जगा के सीट नहीं दि और उत्र ठाक्रेगुट ने उस सीट पर अरविन सावंध को तार, अरविन सावंध बढ़ी ते लेकिन वहीं सीट साूथ मॉंब्लम उनके बहुत इंपॉटन जगा है और काफी मजबूस सीट है मिलन देवडा को नहीं दे सकते हैं इसी वज़े से मिलन देवडा काफी जादा नाराज से और जो यह बाती जो है नाराज़गी क्यों काफी दिनों से चल देती पंदेश दिनों से चल देती और यह अनुमाल लगाया जा रहा था कि मिलन देवडा अपने राज़ितिक करियर में बड़ा कदम उठा सकते हैं जो उन्होंने आज उठाया उन्होंने अपने ट्विटर हैंडल से ट्विट किया और साब सरुपरे कि 55 साल पुराना जो कॉंगर्स का नाता था उससे आज वो तोड़ रहे हैं अब ऑफेशली हो गया कि मिलन देवडा ने पार्टी से रिजाइन कर दिया कॉंगर्स पार्टी के वो नेता नहीं है अब सामने जो सूतों से जानका ने मिल रही है कि मिलन देवडा एकनाशंदे कैम्ट से संपर्प में हैं और कोई बड़ी बात नहीं है क कि वो आज शाम तर कि आज दुपैर तर मिलन देवडा एकनाशंदे कैम्ट में सामिल हो सकते हैं तो अपने आप पर ये बड़ी ख़बर है कि लोक्सपा चुनाब से पहले इस ख़बर पर आप अपनी नजर बनाए रखिएगा फिलाल बहुत शुक्रिया तमाम अपडेट ह अब तक पहुंचाने के लिए तो